Hello viewers, unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास अभी जो डिवाइस है यह है Redmi Note 12 Pro 5G smartphone की black कलर। जी हाँ दोस्तों, काफी अच्छा डिवाइस है। तो आज इस वीडियो में इसी Redmi Note 12 Pro 5G smartphone को करेंगे unboxing, जानेंगे इसी स्मार्टफोन के बारे में डिटेल्स में, फोन की स्पेसिफिकेशंस, प्राइस और इस स्मार्टफोन का unboxing करके ऑनेस्ट रिव्यू रखेंगे। मेरे पास Redmi Note 12 Pro 5G smartphone की रिटेल फोन है। तो चलिए इस स्मार्टफोन का अनबॉक्स करते हैं एंड बॉक्स के अंदर क्या कुछ है देखते हैं। उससे पहले गाइस आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज नीचे दिए गए व्हाइट बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कर देना।
और ये रहा दोस्तों Redmi Note 12 Pro 5G smartphone की बॉक्स onyx black colour मेरे पास Redmi Note 12 Pro 5G smartphone है। बहुत ही बढ़िया डिवाइस है, लाजवाब स्मार्टफोन है। India number one smartphone brand है redmi और यहाँ पे Note 12 Pro लिखा गया है, साथ ही साथ Redmi Note 12 Pro 5G। और ये जो फोन मेरे पास है रिटेल फोन है onyx black कलर में। इसके अलावा डिवाइस में अलग अलग कलर है जैसे कि ब्लू, पर्पल, ब्लैक, व्हाइट, ये कुछ अलग अलग कलर में डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। बॉक्स कुछ इस तरीके से ब्लैक बॉक्स नजर आता है रिटेल फोन और बॉक्स के चारों तरफ redmi का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। और बॉक्स के पीछे मेंशन किया गया है डिवाइस के बारे में, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो large camera sensor with OIS supported 50 megapixel AI triple rear camera, 16 megapixel front, vivid 120 hertz AMOLED display, dual stereo speaker के साथ Dolby Vision, MediaTek Dimensity 1085G chipset है, HDR ten plus display इस स्मार्टफोन में है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन के साथ में, 67 वाट फास्टिंग सपोर्ट के साथ में, 5000 milliampere battery, six G B one twenty eight G B variant, onyx black colour में। चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं एंड बॉक्स के अंदर क्या कुछ है रिटेल फोन की देखते हैं। उससे पहले गाइस अगेन कह रहा हूं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करके रखना। और यहाँ पे जो शील है इसे ब्रेक कर दिया है, अब बारी है अनबॉक्स करने का। यहाँ पे देख सकते हो बॉक्स, जो बॉक्स है ये फिलहाल हो रहा है unbox. Redmi Note 12 Pro 5G smartphone की बॉक्स अनबॉक्स हो चुका है और जैसे ही अनबॉक्स करते हैं कुछ इस तरीके से ऊपर ब्लैक सेक्शन नजर आ रहा है। इस सेक्शन के अंदर यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंटेशन और इसके अलावा सिम इजेक्टर और ट्रांसपेरेंट के कवर। और ये रहा दोस्तों Redmi Note 12 Pro 5G smartphone onyx black colour में इसी प्रोडक्शन के अंदर है। और इस फोन के अलावा क्या कुछ है इस बॉक्स के अंदर चलिए देखते हैं। यहाँ पे देख सकते हो एक 67 वाट का चार्जर दिया गया है, फास्ट चार्जर, बहुत ही तेजी तरीके से डिवाइस को चार्ज करोगे। इसके अलावा यहाँ पे type A to type C cable, basically ये सभी बॉक्स कंटेंट। और ये रहा दोस्तों smartphone Redmi Note 12 Pro 5G smartphone, बहुत ही बढ़िया लुक्स एंड डिजाइन के साथ ये स्मार्टफोन है। ऑनिक्स ब्लैक कलर में काफी इंटरेस्टिंग डिवाइस है, देखने में लग रहा है। बैक बॉडी की तरफ देखा जाए तो यहाँ पे redmi 5G mention किया गया है, साथ में यहाँ पे triple rear camera setup, 50 megapixel का OIS camera back body में लगाया गया है, साथ में यहाँ पे एलईडी फ्लैश भी नजर आ रहा है। तो काफी अच्छा फिनिश के साथ ये स्मार्टफोन है, बहुत ही ज़्यादा आकर्षक डिवाइस है, ग्लॉसीनेस डिज़ाइन है इस स्मार्टफोन की बैक बॉडी में, काफ़ी प्यारा लग रहा है मुझे तो खास करके First Impression में डिवाइस बहुत ही अच्छा लगा। बॉक्सी डिज़ाइन के साथ ये स्मार्टफोन है और डिवाइस की कलर भी काफ़ी मस्त है, black कलर में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अगर आपको भी अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो के लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और डिवाइस के फिजिकल ओवरव्यू के ऊपर बात करूँ तो बैक बॉडी दिखाया है डिवाइस की तरफ, volume up and down button, power button और नीचे की तरफ speaker grill, type C port, microphone, SIM tray दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, नीचे की तरफ ये यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। और डिवाइस की जो यहाँ पे स्पीकर है डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ ये डिवाइस है। ऊपर की तरफ again speaker grill, three point five M M audio jack, noise cancellation microphone, I R blaster, ये सभी देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल काफ़ी खूबसूरत डिवाइस है, काफ़ी अच्छा डिवाइस है और डिवाइस की सिर्फ लुक से डिज़ाइन अच्छा नहीं है, बाकी स्पेसिफिकेशन भी काफ़ी तगड़ा दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, इसी Redmi Note 12 Pro 5G smartphone में अलग अलग वेरिएंट देखने को मिल जाता है, जिसके six G B one twenty eight G B मेरे पास वेरिएंट है। इसके अलावा eight G B one twenty eight G B, eight G B two fifty six G B, तीन अलग अलग वेरिएंट में ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है अलग अलग प्राइस रेंज के हिसाब से। और चलिए अब बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में। Redmi Note 12 Pro 5G smartphone में एक अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। 6.67 इंचेस का यहाँ पे हमें ओलेड स्क्रीन का उपयोग किया गया है, एमोलेड। जी हाँ दोस्तों, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में डॉल्बी विजन यहाँ पे डिस्प्ले है। H D R ten plus certified है। 6.67 इंचेस का full H D plus screen, thousand eighty into two thousand four hundred का पिक्सल्स और कलर वगैरह काफ़ी खूबसूरत देखने को मिल रहा है। 500 निट्स टाइप का ब्राइटनेस से लेकर यहाँ पे जो पिक ब्राइटनेस है 900 निट्स टाइप का पिक ब्राइटनेस है। और यहाँ पे 395 पीपीआई रखा गया है प्रोटेक्शन के लिए। यहाँ पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है और पंच होल कैमरे के साथ काफी बढ़िया यहाँ पे डिस्प्ले नजर आ रहा है Redmi Note 12 Pro 5G smartphone की। जी हाँ दोस्तों, स्मार्टफोन की जो परफॉर्मेंस होगा वो भी काफी दमदार होगा। Six G B plus two G B इसमें इंटरनल रैम देखने को मिल जाता है। इसके अलावा one twenty eight G B internal storage है। डिवाइस में जो चिपसेट दिया गया है प्रोसेसर मीडियाटेक की तरफ से है, मीडियाटेक डायमेंसिटी 1080, एक 5G चिपसेट है सिक्स एन फैब्रिकेशन में, 2.6 गीगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड के साथ में। एंड्रॉइड वर्जन यहाँ पे 12 है, MIUI वर्जन लेटेस्ट यहाँ पे दिया गया है 13। तो ओवरऑल गेमिंग के मामले में, स्पीड के मामले में एक दमदार स्मार्टफोन है Redmi Note 12 Pro 5G। Battery performance के ऊपर बात करो तो डिवाइस में हमें यहाँ पे 5000 मिली एम्पियर का बैटरी मिलता है। डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं है, साइड माउंट फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। और यहाँ पे चलिए सेट करते हैं और देखते हैं किस तरीके से ये काम करता है। यहाँ पे सेट ऑलमोस्ट हो चुका है और आप देखेंगे किस तरीके से ये काम करता है। और यहाँ पे सेट कर दिया है और बहुत ही फास्ट जैसे टच करता हूँ तो Redmi Note 12 Pro 5G smartphone बहुत ही तेजी तरीके से अनलॉक हो जाता है। और इसी स्मार्टफोन की कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर बात करूँ तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, अपर्चर एफ वन पॉइंट नाइन के साथ में दिया गया है। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस के लिए 8 मेगापिक्सल का कैमरा और 2 मेगापिक्सल मैक्रो लेंस। डिवाइस की जो सेल्फी कैमरा है 16 मेगापिक्सल अपर्चर एफ two point five. Four K video इसी स्मार्टफोन की रियर एंड सेल्फी कैमरा के साथ शूट कर पाओगे, सॉरी सेल्फी कैमरा के साथ टेन एटी पी मिलता है। एंड डिवाइस के संग काफी सारा फोटोज क्लिक किया है, First impression में डिवाइस की जो यहाँ पे कैमरा क्वालिटी है, सेल्फी कैमरा या फिर रियर कैमरा के ऊपर बात करूँ तो काफ़ी अच्छा है। जी दोस्तों, जो आउटपुट है, रिजल्ट है Redmi Note 12 Pro 5G smartphone की, वो काफ़ी बढ़िया है। तो camera result output Redmi Note 12 Pro 5G smartphone दमदार है। और चलिए दोस्तों, आप बात कर लेते हैं Redmi Note 12 Pro 5G smartphone की प्राइस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, डिवाइस में दो अलग अलग, तीन अलग अलग वेरिएंट है। इसका जो बेस वेरिएंट है वो है three G six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस इंडियन मार्केट में है twenty four thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का डिवाइस है। और इसी स्मार्टफोन की जो यहाँ पे eight G B one twenty eight G B variant है उसका प्राइस है twenty six thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का डिवाइस है। और eight G B two fifty six G B variant का प्राइस है twenty seven thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट थाउजेंड का डिवाइस है। तो तीन अलग अलग वेरिएंट अलग अलग प्राइस रेंज के हिसाब से ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। Glacier blue, onyx black and stardust purple colour में ये डिवाइस फिलहाल तीन कलर में ये डिवाइस मार्केट में उपलब्ध है। और यहाँ पे मैंने इसी स्मार्टफोन के ऑनिक्स ब्लैक कलर को unboxing किया है, जो रिटेल फोन है। आपको ये unboxing वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। अगर मैं इसी स्मार्टफोन की ऑनेस्ट रिव्यू करूँ तो प्राइस रेंज के हिसाब से एक अच्छा डिवाइस है, अच्छा खासा काफ़ी अच्छा प्रोसेसर के साथ ये स्मार्टफोन है। डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छा है, लुक्स डिजाइन काफ़ी अच्छा मिलता है। फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर बैटरी है, sixty seven watt fast support के साथ ये डिवाइस है। तो ओवरऑल देखा जाए कहीं ना कहीं एक दमदार स्मार्टफोन है Redmi Note 12 Pro 5G smartphone. तो मैंने इसी स्मार्टफोन के unboxing करके आप लोगों के साथ इसी स्मार्टफोन के बारे में बताया है। तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखना ताकि हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही guys, bye bye, take care and जय हिंद।